नमस्कार, आप देख रहे हैं बंसल न्यूज। बंसल न्यूज के खास कार्यक्रम हमारा शहर हमारा नेता में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ रीवा जिले के एक ऐसे युवा नेता हैं जिन्हें, जिन्होंने कोई भी मोह किए बिना करोड़ों रुपए का पैकेज, वो भी विदेश में रहते हुए पढ़ाई करके और विदेश में नौकरी करते हुए छोड़ के, और आज राजनीति में आने का निर्णय लिया है। हालांकि रीवा जिले का एक ऐसा घराना है जो समाज सेवा से कई पुश्तों से जुड़ा रहा है। समाज सेवा के लिए परिवार रीवा जिले में जाना भी जाता है। लेकिन भला ऐसी क्या मजबूरी थी या इस युवा के दिमाग में ऐसा क्या आया कि उसने पल भर में बिना ये परवाह किए कि करोड़ों रुपए का नुकसान कर रहा है, या ये परवाह किए बिना कि आगे वो और बेहतर कर सकता था जहां है, ये सब चीजों की परवाह किए बिना वो आ गया है गुढ़ विधानसभा क्षेत्र में चुनाव लड़ने, और वो भी आम आदमी पार्टी के टिकट पे। तो बहुत स्वागत है प्रखर जी बंसल न्यूज पर आपका।
नमस्कार सर।
प्रखर जी, मैं तो आप ही से जानना चाहूंगा सबसे पहले कि प्रखर प्रताप सिंह कौन है, और मैं नहीं ये जनता भी जानना चाहेगी कि प्रखर प्रताप कौन है, क्योंकि प्रखर प्रताप की पढ़ाई विदेशों में हुई, प्रखर प्रताप की नौकरी उन्होंने विदेश में की, तो ऐसे में आम लोगों से आपका वास्ता नहीं है, लेकिन आज आप जनता के बीच में जा रहे हैं। आपके परिवार को उससे भली भांति आपका क्षेत्र परिचित है, आपके बाबा जी से परिचित है, आपके पिताजी से परिचित है, लेकिन अगर प्रखर अपने आप को इंट्रोड्यूस करेंगे तो कैसे बताएंगे अपने बारे में?
पहले तो मैं श्री निर्मल सिंह जी, मेरे बब्बा जी जो हैं, उनका मैं नाती हूँ, क्योंकि ये सारा जो आज सबके सामने आ रहा है वो कहीं ना कहीं प्रोत्साहन उन्हीं से है, तो शुरुआत मैं उनसे करना चाहूँगा। मेरा नाम प्रखर प्रताप सिंह है और घर में मुझे मेरा रायपुर करचुलियान में मेरा नाम प्रसाद रखवाया गया था, जिसे प्यार से प्रसद्दू बोलते हैं। और मेरी पढ़ाई रीवा में हुई, उसके बाद मैं देहरादून गया उत्तराखंड में, उसके बाद फिर मैं उच्च शिक्षा के लिए अमेरिका भी गया, जहाँ पे मैंने आर्किटेक्चर की डिग्री हासिल करी और वहाँ ही पे मैंने एज ए ग्रेजुएट आर्किटेक्ट वहाँ पे काम भी किया। उसके बाद फिर मैं दो वर्ष पहले वापस आया और यहाँ पे भी लाइसेंस हासिल किया बतौर आर्किटेक्ट और यहाँ पे कंपनी में काम भी किया करता था। उसके बाद जब ये सारी चीज़ें मेरे सामने आने लगी और मेरे दादाजी की तबीयत भी उस समय काफ़ी ख़राब हो गई थी, तो बड़ा ही गंभीर माहौल हो गया था घर का। उसी समय ये सारी चीज़ें मैंने बब्बा जी से काफ़ी वन टू वन कॉन्वर्सेशन के बाद मैंने ये निर्णय आगे लिया था और यही इस समय का मेरा सबसे लेटेस्ट परिचय है।
गुढ़ विधानसभा क्षेत्र जिसमें आप मैदान में हैं आम आदमी पार्टी से, उसमें भाजपा और कांग्रेस दोनों ही जीतती आई है, और अभी जो तीन प्रत्याशी मैदान पे हैं, नागेंद्र सिंह जी भाजपा से, कपिध्वज सिंह जी कांग्रेस से और आम आदमी पार्टी से प्रखर प्रताप सिंह। आप 25 साल के, भाजपा प्रत्याशी 85 साल का और कांग्रेस के प्रत्याशी 45 साल के, तो कैसे देखते हैं आप अपने आप को वहां पे?
देखिए, मैं अपनी एक विचारधारा बनाता हूँ, पार्टी की विचारधारा तो है ही, मगर जैसे कोई भी अपना जीवन जीता है तो एक उसकी खुद की सोच डेवलप करना उसको बहुत ज़रूरी होता है। 25 साल की उम्र शायद वो सोच डेवलप करने के लिए और उस पर खड़े उतरने का जो जज्बा, जो जुनून होना चाहिए, वो काफ़ी होता है। और मुझे ऐसा लगता है कि 25 साल की उम्र में ये सारे जुनून जो हैं, जज्बा है, ये पीक पे होता है अपनी, कि आदमी कुछ भी करने के लिए तैयार होता है, किसी से निडर नहीं होता, अगर उसको अच्छी पालन पोषण, अच्छी डायरेक्शन मिलती। तो मैं अपने आप को वैसा मानता हूँ। रही बात दूसरे प्रत्याशियों की, दूसरे पार्टियों की, तो देखिए ये प्रजातंत्र, लोकतंत्र का देश है, सब अपनी अपनी तरीके से यहाँ पे चीज़ें कर रहे हैं। मेरी जिम्मेदारी मेरे, मेरी विचारधारा पे है, मेरी लकीर पे है जो मैंने खींची है, और मेरे समझ से उस पर चलना और उस पर अडिग रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर मैं किसी व्यक्ति विशेष की टिप्पणियों के चक्रव्यूह में फंसूंगा तो मेरा उद्देश्य दूसरी ओर चला जाएगा जहाँ पे नहीं होना चाहिए। ये मेरा मानना है। उद्देश्य है, इतना बड़ा त्याग है, इतना बड़ा बलिदान है, क्योंकि ये समाज सेवा करना, देखिए सबसे पहले कोई मजाक की बात नहीं है, ये आसानी से नहीं होती, ये बहुत बड़े त्याग की बात है। और मेरे पास व्यवस्था है, मेरे पास उस व्यवस्था के कारण कोई छल कपट नहीं है, कोई व्यवसायिक उद्देश्य नहीं है। तो जन सेवा करना भी एक बहुत बड़ा त्याग है, क्योंकि इसमें कई लोगों की आशाएं जुड़ी रहती हैं। सबसे पहला काम किसी को अगर करना चाहिए तो वो झूठे वादे नहीं करना चाहिए और लोगों की उम्मीदों को कभी नहीं तोड़ना चाहिए। तो सबसे पहली शुरुआत तो वहीं से है।
लोग कहते हैं कि करोड़ों रुपए का पैकेज छोड़ के और दर दर जाके वोट मांग रहे हैं प्रखर, ऐसा लोग अपनी अपनी भाषा में कहते हैं। लेकिन राजनीति तो दलगत हो चुकी है। आपकी उम्र में, जैसा आप कह रहे हैं, आप अपनी शक्तियों को पहचानते हैं और मुझे खुशी हो रही है आपसे बात करते हुए कि आप अपनी कह रहे हैं कि पीक पे होता है इस उम्र में कुछ भी करने के लिए आदमी का जज्बा, और अच्छी बात है कि आप अपने समाज के लिए, अपने देश के लिए कुछ करना चाहते हैं। लेकिन अच्छा खासा पैकेज इस उम्र में युवा चाहता है, विदेश में पढ़ाई करना इस उम्र में युवा चाहता है, और राजनीति जिसे कि लोग दलगत कहते हैं, फिर ऐसे विचार कैसे आपके मन में आया और क्या थीम है आपके दिमाग में?
देखिए, ये सवाल मैं थोड़ा अपने सारे युवाओं के लिए डायरेक्ट करना चाहूँगा कि अगर वो सुन रहे हों तो अच्छे से सुनेंगे। ये मेरे विचार हैं, बाकी समझना ना समझना वो उनका, उनकी इच्छा है। पहले तो जब कोई बताता है कि आपको आगे क्या करना है, तो जब भी अपन चूज़ करते हैं कि इंजीनियरिंग हो गई, डॉक मतलब मेडिकल लाइन हो गई, या फिर आर्किटेक्ट, डिज़ाइनर, एनीथिंग कुछ भी हो गया, अगर आप कुछ भी करना चाहते हो, क्योंकि आज के देश में ज़रूरी नहीं है कि आपको इंजीनियर और डॉक्टर बनना ज़रूरी है पैसे कमाने के लिए। जहाँ पे आपका हुनर है कहीं ना कहीं आप पैसे कमा सकते हैं।
मगर जो फील्ड आप चूज़ करेंगे उसमें जब आपका बुरा वक्त भी आए ना, जब आपका लगे कि आप फंस रहे हैं यार, मेरे को सही नहीं लग रहा है, अगर उस टाइम अगर आपका मन टूट रहा है ना, तो वो फील्ड आपके लिए सही नहीं है। अगर उस बुरे वक्त में भी आप डट के लगे रहे और वही उसको आपको इंटरेस्टिंग बना दे, तो वही आपके लिए वो फील्ड है। और कोई भी होगा, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि अथा पैसा होता है मगर मिजरेबल होते हैं, क्योंकि जो वो कर रहे हैं उनसे उनको संतुष्टि नहीं मिल रही है। तो ये समाज सेवा है और स्लैश राजनीति, क्योंकि समाज सेवा राजनीति के पद पे आके काफ़ी बड़े लेवल पे की जा सकती है। अगर मैं अपने सामर्थ्य से करूंगा तो दस लोगों को पहुंचूंगा और विधायक के पद से करूंगा तो मैं दो लाख लोगों तक पहुंच सकता हूं। तो ये सारी चीज़ें हैं और इन सब जनसेवा का जो समझ लीजिए कि जैसे जैसे काफ़ी सारी चीज़ें, जब बच्चा पैदा होता है तो उसमें संस्कार डाले जाते हैं, उसमें हुनर डाला जाता है, उसमें व्यवहार डाला जाता है, काफ़ी सारी चीज़ें उसको तैयार करके बनाई जाती है। तो समझ लीजिए जो मेरा जीवन का ये जो घोल बनाया है मेरे बड़ों ने, मेरे माता पिता ने, उस घोल से जो महक आती है वो इस चीज़ की आती है कि मैं जन सेवा करूं।
एक चीज जरूर, राजनीति में तो अभी आपका ये पहला ही चुनाव है, लेकिन राजनीति में आपका प्रेरणादायी किसे आइडियल मानते हैं आप? ठीक है, आज आप आम आदमी पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन राजनीति को समझ तो रहे होंगे, जितना मैं आपको समझ पा रहा हूं काफी गहराई से आप चीजों को समझते हैं, तो आपका आइडियल कौन रहा राजनीति में?
देखिए, ये काफ़ी जब मेरे दिमाग का विकास हो चुका था और मैं काफ़ी सारी चीज़ें बड़ी ही जल्दी समझने का मेरा मतलब मेरे अंदर काबिलियत थी, तो जब ऐसी काबिलियत हो जाती है तो आदमी एक चीज़ को पकड़ के कभी भी आगे नहीं बढ़ता। कभी कभी किसी की ज़िंदगी में हो सकता है, मगर जब मैं इस पद पे आया तो मैं मैं काफ़ी चीज़ें सोच सोच सकता था और समझने की क्षमता है मेरी। तो मैंने इस बार इस पद में आने के लिए, इस इस मंच में सामने आने के लिए मैंने हर एक चीज़ के मतलब काफ़ी सारे ऐसे हमारे जनप्रतिनिधि रहे हैं जिन्होंने काफ़ी अच्छे काम करे हैं। देखिए, अब जैसे मैं थोड़ा सा एग्जांपल लूँ कि जो अटल जी की जीवन शैली रही है उससे मैंने काफ़ी सारी चीज़ें सीखी हैं। वो डिटेल में चले जाएंगे तो वो मैं रुक नहीं पाऊंगा और आप क्वेश्चन काट देंगे तो मैं निराश हो जाऊंगा, क्योंकि वो मेरे लिए काफ़ी बड़ी चीज़ है। तो अटल जी से मैंने चीज़ें ली हैं। पब्लिक को एड्रेस करने में इंग्लिश लैंग्वेज में मैंने शशि शशि थरूर जी की चीज़ें अपने अंदर डालने की कोशिश करी हैं। और जैसे हमारे संगठन में डॉक्टर संदीप पाठक जी हैं, तो जो वो मुझे बातें बताते हैं कि अब इनको मैं बता सकता हूँ कि ये मेरिटोक्रेसी की चीज़ है, मेरिट पे काम करने पे ही आगे बढ़ने को मिलता है। और हम जैसे जो पढ़े लिखे लोग होते हैं, उन्होंने साफ सीधे शब्दों में कहा कि हम बहुत सेंसिटिव होते हैं, क्योंकि हम बहुत चीज़ों को बड़ा अच्छे से नाप तोल के सोचते हैं, और जो सामने वाला अगर इतना शिक्षित नहीं है तो वो कुछ भी करने को बहुत फट से तैयार हो जाता है। तो उस वजह से हमें काफ़ी बार जहर पीने की की भी ज़रूरत पड़ सकती है, मगर जहर पीना है अगर लक्ष्य साफ हो। तो ऐसे सारी चीज़ों को मैंने काफ़ी लोगों से जोड़ तगोड़ के, और आम आदमी पार्टी है जो जनहित की बात सोचती है, तो वो मेरे लिए और भी कंफर्टेबल है कि मान लीजिए कोई और पार्टी का अगर कोई अच्छा काम करता है तो कम से कम मेरी जो ऐसी पार्टी है कि उसको एक्नॉलेज करने में मुझे रोकेगी नहीं।
प्रखर, आपने अपना नारा दिया है, नेता नहीं बेटा चुनो, कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है पब्लिक के बीच में?
सर, जब <clears throat> पहली बार मैंने उस रिस्पॉन्स का फिजिकल एविडेंस देखा था तो मैं मानता हूं कि मैं काफ़ी शिक्षित हूं, क्योंकि देखिए अपने हुनर पे गर्व करना कुछ कोई बुरी बात नहीं है, अगर हुनर है तो हुनर है। तो मुझे ऐसा कभी नहीं लगा था कि मेरे पास शब्द की कमी पड़ जाएगी कभी, कि मैं कुछ, अगर मेरे से कोई प्रश्न पूछा जाए उस सिलसिले में तो मैं उसे बता ना पाऊँ। और मैं जब शुरुआत, बहुत ही शुरुआती 15-16 साल की उम्र में जब डिस्कस किया करता था, उसके बाद जब काफ़ी बड़ा हो गया था, आता था, क्योंकि हर छुट्टी में मैं वहाँ नहीं रहता था, मुझे घर आना ही आना है, चाहे मुझे 7 दिन के लिए हो, 4 दिन घर में रहूँ, बाकी मेरा फ्लाइट में समय बीत जाए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, मगर घर टच करना मेरे लिए बहुत ज़रूरी होता है। उस टाइम भी मैं सवाल किया करता था कि ये सब होगा कैसे, क्योंकि मैं बच्चा था, सोचता था कि ये होगा कैसे। तब बब्बा कहा करते थे कि तुमको बस अच्छी सोच रखनी है, अच्छी नीयत साफ रखनी है, और बस कभी-कभी तुम्हें अकेले चलने का भी हो जाए ना तो तुमको चल देना है अकेले। एक समय ऐसा आएगा कि तुम खड़े हो गए और तुम्हारे साथ समर्थक, तुम्हारे सोच से मिलते जुलते लोग तुमसे कंधे से कंधा मिला के खड़े रहेंगे। और आप बात मानिए, एक छोटी सी मुझे मतलब टास्क था चुनावी माहौल में कि मुझे नामांकन अपना दाखिल करना था। उसके लिए मैंने एक पद यात्रा, क्योंकि आम आदमी पार्टी से हम बिलोंग करते हैं, तो पद यात्रा करी थी मैंने शिव मंदिर से लेके कलेक्ट्रेट तक। और जो समर्थन मुझे दिखा तो समझिए उस टाइम मेरे पास शब्द नहीं थे कि मैं इसको डिफाइन कैसे करूं। तो समझ लीजिए कि मन भर गया था मेरा। और जैसे कि मैंने कहा कि आशाएं टूटनी नहीं चाहिए, झूठे वादे नहीं होने चाहिए, तभी मैंने समझा कि ये बहुत सारी, ये बहुत ही बड़ी गंभीर बात है कि लोगों की उम्मीदें जुड़ रही हैं। और ये जीवन पर्यंत का मैंने संकल्प लिया है कि 25 साल का हूं तो उस क्षेत्र का आज की डेट में सबसे ज़्यादा साथ देने वाला मैं ही रहूंगा और बड़े दिलेरी के साथ वो साथ दूंगा।
परिवार का कैसे सहयोग मिल रहा है आपको राजनीति में? जब आप आए, करोड़ों रुपए के पैकेज को आपने बिना परवाह किए छोड़ा होगा, तो मैं कहता हूं आज तो चुनाव मैदान में आपके साथ आपके बाबा जी भी जा रहे हैं, चाचा जी भी जा रहे हैं, परिवार का हर सदस्य, माता जी भी जा रही हैं, बहनें भी जा रही हैं, सब जा रहे हैं। लेकिन किसी ने आपको बोला कि नहीं ये तुमने गलत कदम उठाया है प्रखर, तुम अच्छा खासा थे, सेटल हो जाते बेटा?
नाराज़ हुए थे काफ़ी लोग, और शायद मेरे पिताजी का भी नाम लेना इसमें गलत नहीं होगा, क्योंकि ये जब निर्णय मैं घर लेके आया था तो उनकी मेरे से तीन दिन तक, अगर मैं एग्जैक्ट बताऊं तो तीन दिन तक उनसे मेरी बातचीत बंद हो गई थी। काफ़ी असमंजस की स्थिति आ गई थी, क्योंकि व्यापार करना भी उनके समझ से हम लोगों ने काफ़ी चीज़ें फैलाई थी, तो उनका साथ देना बहुत ज़रूरी था। मेरे बड़े पापा भोपाल में रहते हैं, तो उनका भी कहना था कि बेटा शायद ये तुम ठीक नहीं कर रहे हो। उनसे, वो बड़े पापा हैं मेरे, तो बातचीत उतनी खुल के नहीं होती है, तो मगर इशारा मैं उनका समझ गया था।
हाँ,
<clears throat> मगर आज की डेट में मेरा ये कमरा है और बब्बा जी का ये कमरा है, आमने सामने है। तो बब्बा जी का एक नियम हुआ करता था कि मेरे परिवार में कोई राजनीति नहीं करेगा।
अच्छा,
अब वो मेरे दिमाग में ऐसे घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है। और फिर जब मैं उनके कमरे में गया कि मैंने कहा एक बार बता तो दूं, ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, अब बड़ा हो गया हूँ तो मारता तो कोई नहीं है मुझे। <laughs> तो बब्बा जी ने कहा कि नाती तुम ये बहुत अच्छा किए हो, ये नियम उस वक्त की मांग थी कि अगर तुम्हारे पापा लोग व्यवसाय नहीं करते तो आज ये व्यवस्थाएं नहीं होती, और अगर तुम <clears throat> इस व्यवस्था में सामने नहीं जाते तो तुम छल कपट के साथ जाते, व्यवसायिक उद्देश्य से, स्वार्थ से तुम जाते।
बिल्कुल।
अगर आज ये व्यवस्था तुम्हारे पापा लोगों ने बना दी है तो तुम आज की मांग है कि तुम इस मंच पे जा रहे हो तो मेरा पूरा आशीर्वाद है। जैसे ही उन्होंने ये शब्द कहा, समझ लीजिए जैसे कि मैंने कहा कि 25 साल की उम्र है, बड़ा इसमें पीक पे रहता है आदमी, तो बस उस टाइम मैंने ब्लास्ट किया और फिर पीछे मुड़ के अभी तक नहीं देखा।
प्रखर, अपना का बघेली आवत ही?
जी बिल्कुल जी, हाँ आवत ही।
आवत ही। और अपना अपने बब्बा जी से बहुत प्रेम करे थे, ऐसा हमका बात करे में समझ में आवा। तो बघेलिन में बताई ना कि बब्बा से इतना प्रेम करे के कारण का है।
देखिए बब्बा जैसे हमारे पिताजी हरे व्यवसायिक रहे तो बड़ा का कही कि बड़ा सिस्टम में काम होता रहा कि मतलब गंभीरता, सूट जैकेट, सूट केस, ई वाला काम होता रहा। मगर जब हम बब्बा के देखी तो हम लोगों को ऐसा कोनो कमी नहीं है कि बब्बा के हम पचे अच्छी गाड़ी ना दे सकी, अच्छा ड्राइवर ना दे सकी। मगर बब्बा के होई क्या उठाइन एट हंड्रेड, लाठी डालिन पीछे, स्टेयरिंग गियर, और काफ़ी वृद्ध उम्र की मैं ये
अब महीनों साइकिल से चलाती हूँ पचासी सालों में।
अरे मेरे पास एक से एक साइकिल उपलब्ध आई हमरे घरे में, मगर वो जो कैंची वाली साइकिल होती ओमा वो लुंगी पहन के आ जाओ पार्क के एक राउंड, जब बहुत स्वस्थ फील करी। मगर अबे तो के स्वास्थ्य बहुत डाउन हो गया। एक महीना हम बब्बा जी और हम दिल्ली में स्वास्थ्य के कारण खड़े रहन, मगर जी जी जी, मगर स्वास्थ्य उस स्वास्थ्य बिगड़ने के पहले तक हमारा बब्बा वो कैंची वाली साइकिल कहूँ लेबर से लहाए ले आए और फिर वो या उम्र में वह साइकिल से घूमत रहे, तो बहुत बड़ी बात ही है,
हाँ, लिफ्ट तक कराना पड़ा था, मुझे पता चला था। नाती बाबा के ट्यूनिंग मतलब बहुत तगड़ी है।
बहुत तगड़ी। और मेरे हमारे बब्बा जी के तीन नाती रहे, और अब कोनो वजह से अब दो नाती बचे हैं, तो दोनों नाती बब्बा के बड़े क्लोज हैं। हमारे राहुल दादा हैं, हमारे बड़े भैया और हम, तो दोनों दो हाथ हैं अपने बब्बा के।
मतलब अगर प्रखर राजनीति में आए हैं तो कहो ना कहो हनुमान जी संजीवनी ले आवे के काम संकट मोचन बब्बा आई।
जी बिल्कुल, मैं अगर अपना ऐसा रखे चाहिए तो वह कोनो दोहराई नहीं।
संकट मोचन आई बब्बा।
जी जी। और हमार जब दादी रही तो सबसे ज़्यादा हम अपने दादी से बघेली में बात करत रहन कि जब हम कही कि खड़ शुद्ध हिंदी में बात करे लागे तो बोले कि लाला बघेली सिखा तो के। <laughs>
अच्छा, प्रखर यह बताई कि सबसे ज्यादा बघेली व्यंजन बहुत टेस्टी टेस्टी होते हैं, रिगमच है, रसाज है, इंद्रहर ही, अपना का बघेलखंड के
मेरा मेरा परिवार कढ़ी के लिए, हमारा परिवार कढ़ी खातिर बहुत जाना जाता है। हमारे परिवार में कढ़ी के बहुत फैन है, चाहे वो मुनगा के कढ़ी हो चाहे रिकमच के कढ़ी हो। हमारे बड़े पापा रिकमच के बहुत बड़े फैन है, तो पूरे खानदान में कोनो घर में रिकमच की कढ़ी बन जाई तो वो वाले घर में पहुंच जाई।
अच्छा, बहुत बढ़िया, बघेली भी बहुत शानदार बोलते हैं।
जी
और अब फिर से अपन मेन स्ट्रीम में आते हैं। प्रखर, अगर राजनीति में जनादेश मिला तो तब तो आपने तय कर रखा है कि आपको क्या करना है, लेकिन अगर आप चुनाव हार गए तो फिर आपका स्टैंड क्या होगा?
सर, हारने जीतने की बिल्कुल भी बात नहीं है। अगर मैं, जैसा कि मैंने कहा कि प्रेरणा सामने लाना लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, और गुढ़ विधानसभा मेरा घर है, वहाँ की समस्याओं से मैं बड़ी ही गंभीरता के साथ अवगत हूँ। अगर आज कोई बोलता है कि आप मैं नया हूँ, ये हूँ, वो हूँ, तो देखिए मुझे उसको एक सेकंड भी देना व्यर्थ है। तो इस वजह से, क्योंकि मुझे पता है कि मैं कहाँ पे सक्षम हूँ, कहाँ पे नहीं हूँ। तो जो हमारे युवा हैं, और अगर मैं अपने ये जो मेरा टेन्योर चल रहा है, इस चुनाव के टेन्योर तक अगर मैं समझ लीजिए दस युवाओं को भी प्रेरणा दे देता हूँ, तो दस युवा अगर मान लीजिए वो पांच गांव को बिलोंग करते हैं, तो पांच गांव में ऐसे बच्चे होंगे जो दूसरों को शायद प्रेरणा फैला सकते होंगे। तो ये जैसे एक माला होता है ना सर, कि मोती का माला, कि एक एक मोती माले में डाल डाल के एक माला बनता है, वैसी एक लहर, एक कल्चर मुझे अपने एक मौसम कह दीजिए कि ये मौसम की लहर कि मुझे बढ़ानी है कि मेरे मेरे आज इस बड़े कदम में, छोटी उम्र में बड़े कदम, बड़ा कदम जो मैंने लिया है, उससे लोग प्रेरित हों। और देखिए 25 साल की उम्र है, सबसे ज़्यादा आज की डेट में मैं ही आगे जाने वाला हूँ, क्योंकि मुझे कहीं भी गया हूँ तो मैंने जोड़ तगोड़ के जीत तो हासिल करी ही है, और इस बार नहीं तो अगली बार मैं जीत हासिल कर ही लूँगा। और इस बार भी आप भी जानते हैं कि इतना क्लियर नहीं कहा जा सकता कि मैं जीत ना पाऊँ।
लेकिन आपकी अगर विधानसभा की बात की जाए प्रखर जी, तो आपके विधानसभा के हिस्से दो बड़ी चीजें लगी हैं जिसके कारण भी गुड़ जाना जाता है। एक वो टनल जो अभी बना और एक एशिया का कहा जाने वाला सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट। आप इसको कैसे देखते हैं? अगर एक पढ़े लिखे फॉरेन स्टडी करके आए हुए गॉड गिफ्टेड इंटेलिजेंट ये सब मान के अगर आप इसका जवाब देंगे तो कैसे देंगे?
टनल एक बड़े विकास की चीज़ है, मगर गुढ़ विधानसभा का जो क्षेत्र है, जो अंदरूनी क्षेत्र है, वो छोटे विकासों से चलता है। बड़े विकास में बजटिंग ज़्यादा होती है और भ्रष्टाचार करने का मौका भी बड़ा होता है, इसलिए बड़े विकास मेरे अनुभव से ज़्यादा किए जाते हैं। मगर जो जिससे अंदरूनी क्षेत्र चलते हैं, जो छोटे विकास की चीज़ें हैं, जैसे चूल्हा जलने से लेके, बिजली से लेके, सिंचाई की व्यवस्था से लेके, एरो एरा पशुओं से सुरक्षा की जो अभी काफ़ी बड़ा समस्या है, एरा पशु जो इतनी मुश्किल से खेती हो रही है उसको भी तबाह कर रहा है, तो ये सारे छोटे विकास की चीज़ें हैं। उसमें देखिए सीधा फंडा है, पैसा कम लगता है मगर समय बहुत ज़्यादा लगता है, क्योंकि उसमें क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है, लोग घर घर बहुत ज़्यादा है, घर घर में आपको व्यवस्था बनानी है, तो इस वजह से छोटे विकास हो नहीं पाते हैं। आप रोड छोड़ दिए, अच्छी पगडंडियों की भी व्यवस्था नहीं है। पगडंडी आप समझते हैं, एक होता है रोड, फिर होता है कच्ची रोड, फिर होता है ढर्रा, फिर होता है पगडंडी। पगडंडी भी मतलब वहाँ पे नहीं है और समझ लीजिए एक पूरी बस्ती बची हुई है। तो अगर वो विकास हम नहीं कर पा रहे हैं तो टनल में हमारे गुढ़ विधानसभा का आदमी जब खा ही नहीं पाएगा, सो ही नहीं पाएगा, खेती नहीं कर पा पाएगा, अपने बच्चों को शिक्षा नहीं दे पाएगा, महंगाई से अपना पेट काटेगा कि बच्चों का पालन पोषण करेगा, तो उस टनल में जाने के लिए वो क्या करेगा? उस सोलर पार्क का वो क्या करेगा? उस गुड़ गोविंदगढ़ में जो पर्यटकों के लिए, टूरिस्ट के लिए जो व्यवस्था की जा रही है वो तो सब व्यर्थ है ना सर, जब गुढ़ विधानसभा में मूलभूत सुविधाओं से वंचित है। तो आज शर्म की बात है, मैंने काफ़ी बार इसको मेंशन किया है कि छिहत्तर साल हो गए हैं आज़ादी के, शर्म की बात है कि आज भी समस्याएं वही हैं। मुझ जैसा युवा अब सामने आया है और ये जो बोलते हैं लोगों की राजनीतिक दलदल है, आज मैं सामने आया हूँ उसे पाटने, मैं जानता हूँ कि मैं अपने साथ दस तो लेके ही आऊँगा और वो दस सौ को लेके आएंगे, वो सौ हज़ार को लेके आएंगे। अब बात मानिए ये लहर हो चुकी है और ये राजनीतिक ये जो दलदल बोला जाता है ये पट जाएगा और ये माहौल बदल जाएगा।
माहौल बदल जाएगा और निश्चित रूप से जब भी देश में कोई परिवर्तन हुआ है तो उसे युवा ने ही बदला है। 25 साल की उम्र में आदमी पीक पे रहता है, कुछ करने के लिए उसके पास पावर होता है, पावर जनरेटर होता है, वो कुछ कर सकता है। प्रखर जी से बात करने में एक चीज़ तो समझ में आई कि राजनीति में अब आज ऐसे युवाओं की ज़रूरत है जो अच्छी सोच रखते हों, जो जिनकी विकासोन्मुखी सोच हो और अपने क्षेत्र की समस्याओं को, दर्द को समझते हो। देखिए कितनी बढ़िया बात कही प्रखर जी ने कि हमारे यहाँ एशिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट तो है, दिल्ली की मेट्रो चल रही है, लेकिन हमारे घर में बिजली नहीं है। कितनी बड़ी बात कही है, अच्छी सोच है। मेरी शुभकामनाएं हैं आपको प्रखर जी। जनता का जनादेश सत्रह को जनता अपना जनादेश देगी और तीन तारीख को उसका खुलासा होगा, पता चलेगा कि इतना ही। अगली बार किसी और शख्सियत के साथ कराएंगे आपको रूबरू। तब तक मुझे यानी अंचल शुक्ला को दीजिए इजाजत। नमस्कार।